साई टी ट्वेंटी लीग जो खेला जाएगा डच और जैक्स का बीच, डच और जैक्स का बीच जो मुकाबला होगा वो होगा आज शाम को 9 बजे पीएम में, यानी आज ही शाम को, यानी इंडियन समय अनुसार रात को वो 9 बजे खेला जाएगा। 9 बजे रात को जो मैच खेला जाएगा वो मैच कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, कौन सा टीम स्ट्रांग है, कौन सा टीम कमज़ोर है, और हेड टू हेड रिकॉर्ड कितने खेले हैं और कितने कौन सा मैच जीते हैं और कितने कौन सा मैच हारे हैं, सारा डिटेल्स बताऊंगा। साथ ही साथ ये भी बताऊंगा पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है। आपको भी पता है जब पिच रिपोर्ट 100% काम करता है, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच। अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन को कैप्टन और वाइस कैप्टन देना सेफ रहेगा। अगर बॉलिंग पिच है तो कौन सा बॉलर को कैप्टन और वाइस कैप्टन दे, और यूनिक प्लेयर यानी डर्म कार्ड प्लेयर कौन सा होगा, आज इस वीडियो में बताएंगे। अगर बैलेंस पिच रहेगा तो टीम किस प्रकार से बनाओगे, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बता देता हूं, ताकि आपको टीम बनाने में कोई परेशानी ना हो, कोई कठिनाई ना हो और अपने हिसाब से कोई भी प्लेयर को चेंज कर सकते हैं टॉस होने के बाद, ताकि आपको स्टेट और रिकॉर्ड मालूम रहेगा तो चेंज करने में कोई हर्ज नहीं है। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए विकेट कीपर सेक्शन से बात करते हैं। विकेट कीपर सेक्शन से यहाँ पर तीन विकेट कीपर जो कि शानदार है, जिनका अंदर काबिलियत है, इसे हर कोई इस पर नज़र रहेगा, हर किसी को इस पर नज़र रहेगा, हर कोई अपने टीम में इसे लेगा। लेकिन मैं इस इस प्लेयर में से और जिस पर सबको नज़र रहेगा, मैं उससे थोड़ा डिफेंस अलग बताने वाला हूं, ताकि आप एक अच्छे प्रॉफिट कर सकें। यहाँ पर टी ट्वेंटी है, सबसे ओपनर बैट्समैन डी कॉक है, क्वाइन डी कॉक, जो कि टी ट्वेंटी के लिए अच्छे खासे बल्लेबाज माने जाते हैं। लेकिन रिसेंट के फॉर्म इतना गिर चुका है, इतना गिर चुका है, इसे बोलिए मत। अभी तक पांच मुकाबले में से कोई भी मुकाबला ऐसा नहीं है जिसमें टी ट्वेंटी में डी कॉक अच्छा प्रदर्शन किया हो, हमेशा फ्लॉप्स होते जा रहा है। लेकिन इसके अंदर काबिलियत है और आप भी इसे ये अपने टीम में रखोगे और इसे आपको ड्रॉप भी करने का इच्छा नहीं करेगा, क्योंकि ये फर्स्ट बैट्समैन है, फर्स्ट में बैटिंग करेगा और पार्ट टाइम जो है विकेट कीपिंग तो कर भी करता है। आप लोग ये सोचते हैं अगर ये बैटिंग से फ्लॉप्स हुआ बॉलिंग से नहीं, बैटिंग से फ्लॉप्स हुआ, विकेट कीपिंग से अच्छा खासा पॉइंट दे सकता है। लेकिन हर वक्त हर वक्त विकेट कीपर को अगेंस्ट में कैच नहीं जाता है। शायद संजोग ऐसा मिक्स हो जाता है, ऐसा कुछ हो जाता है जो विकेट कीपर के हाथों में कैच चला जाता है। और इस कंडीशन में आपको इसे रखना उचित होगा या नहीं, इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले मैं रिकॉर्ड बता देता हूं और यूनिक प्लेयर मैं तीन से चार रखता हूं। आप भी जानते हैं जिस भी टीम में यूनिक प्लेयर आता है उन्हीं का टीम नंबर वन पर आता है, उन्हीं का टीम नंबर एक पर आता है। अब दूसरा में निकोलस पूरन, इनका सिलेक्शन परसेंट के बात करें तो चौरासी हो गया और इसे कभी बैटिंग करने का मौका मिलेगा और कभी नहीं, कोई भरोसा नहीं है। लेकिन इसका अंदर इतना काबिलियत है, कम ही बॉलों पर अधिक रन बनाने का क्षमता रखता है और इसे हर कोई अपने टीम में लेकर जाएगा। लेकिन मैं कहूंगा निकोलस पूरन को भी ड्रॉप करने के लिए रुको, पहले सबसे पहले मैं स्टेट आपको बताता हूं और क्यों कहूंगा, किस रीजन से कहूंगा, टॉस कौन जीतेगा और टॉस हार कर बैटिंग करने का फैसला लेगा, तब मैं बताऊंगा। हरिकेन्स हरिकेन्स चार नंबर में बैटिंग करने आएगा, लेकिन खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है। और इन तीनों का रिकॉर्ड के तुलना में मैं बता देता हूं, हरिकेन्स का इस टीम का अगेंस्ट अच्छा परफॉर्म है और ये जो है डच कमजोर टीम है, कमजोर टीम है। दो टीम दो मुकाबले खेल कर आया है रिसेंट में, दो मुकाबले के दोनों से जैक्स से हार कर आया है, दोनों का दोनों जैक्स जीत लिया है। फिर भी इसे लोग सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई कर रहा है। अगर इन सबको आप अपने टीम में पिक करोगे तो आपका टीम यूनिक नहीं बनेगा, आपको सिर्फ एंट्री फीस के अपेक्षा और ज़्यादा नहीं प्रॉफिट होने वाला है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं सबसे पहले बैट्समैन में, तब मैं टीम क्रिएट कर कर बताऊंगा। बैट्समैन में बैट्समैन में देखिए डिप्लोसी का सिलेक्शन परसेंट तिरासी है और डिप्लोसी का सिलेक्शन परसेंट तिरासी रहने के बावजूद भी पॉइंट कितना दिया है, सोलह। क्यों दिया है? क्या आज भी डिप्लोसी फ्लॉप्स हो जाएगा? मेरे दोस्तों दो मुकाबले डिप्लोसी हेड टू हेड खेल कर आया है, दो मुकाबले में इस टीम का अगेंस्ट अच्छा परफॉर्म किया है। एक में शतक से ऊपर, दूसरी में छत्तीस रन मार कर आया है। टी ट्वेंटी में शतक लगाना बहुत बड़ी बात होता है और छत्तीस रन मारना और बड़ी बात है। यानी इस टीम का अगेंस्ट दो मुकाबले खेले हैं, दोनों में अच्छे परफॉर्म किया है और फ्लॉप भी नहीं हुआ है।
आर के हसन भाई इस टीम का अगेंस्ट जैक्स अच्छे परफॉर्म किया था, लेकिन ये भी फ्लॉप्स हुआ है और मात्र दो पॉइंट दिया है। आखिर इस तरह से अच्छे अच्छे बैट्समैन फ्लॉप्स होगा तो आपका टीम हंड्रेड परसेंट डूब जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। अब यहाँ पर कैलर मिश्रा को सिलेक्शन परसेंट कम है, ये भी इस टीम का अगेंस्ट एक दो मुकाबले खेले हैं, एक में फ्लॉप्स हुआ है, एक में अच्छा प्रदर्शन किया है। अब देखिए बैट्समैन में बी राजपेन इस टीम का अगेंस्ट तो खेला नहीं, लेकिन रिसेंट के फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त है। आप लोग को मन में ये सवाल होगा, भाई जो प्लेयर का लाइनअप में नाम शामिल है उसे नहीं बताकर और ज़्यादा प्लेयर के बारे में क्यों बताते हो। मेरे दोस्तों, लाइनअप में नाम शामिल रहने के बावजूद भी अभी आठ आठ प्लेयर छः छः प्लेयर चेंज हो जाता है। अगर आपको हर एक प्लेयर के बारे में नहीं पता रहेगा तो आपका टीम अच्छे रैंक नहीं करेगा, आपका जो भी एंट्री फीस है वो भी डूब जाएगा। इसीलिए मेरे दोस्तों, मेरा लंबी वीडियो तो नहीं बनेगा, लेकिन 10 से 12 मिनट के अंदर मेरा वीडियो बनेगा। 10 से 12 मिनट अगर आप इस वीडियो में समय दे देते हो तो आप कोई भी टीम बना सकते हो। Head to head league, small league, grand league, mega grand league, GL league, grand league का रिक्सी टीम, जो भी टीम बनाना चाहते हो वो बहुत आसानी से बना सकते हो। अब यहाँ पर देखिए, एम एन खेलेगा नहीं, टार्जन जो है खास इनका लाइनअप में नाम शामिल नहीं है। एल लोडेन भाई ये इनका रिटर्न के फॉर्म भी अच्छे हैं और अच्छे खासे प्रदर्शन भी किया है। मैमन भाई इन्हें चार नंबर में बैटिंग, तीन नंबर में बैटिंग आता है और दो इनिंग रिसेंट के मैच खेल कर आया है, काफ़ी अच्छे प्रदर्शन किया है। और इन सब में से आपको किसे लेना है ये भी बताऊंगा। सबसे पहले मैं इसे ड्रॉप कर देता हूं और यहाँ पर पिच रिपोर्ट बता देते हैं। उससे पहले वॉलंडर में आने से पहले पिच रिपोर्ट बता देते हैं। आप भी जानते हैं जिस भी टीम से अच्छे परफॉर्म करता है उनका पिच रिपोर्ट या ग्राउंड शूट होने के बाद यहाँ पर देखिए पिच रिपोर्ट जो है बैटिंग पिच है, ध्यान से मेरी बात सुनिए, और गुड फॉर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ छियासठ है, वेन्यू किंगडम डुबर में खेला जाएगा। अब यहाँ पर देखिए डिप्लोसी का रिसेंट के फॉर्म अच्छे हैं, जिनके कारण सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई हो गया और इनका रिसेंट के मैच में जितने भी मुकाबले खेले हैं एक आख दो विकेट निकाल कर आ रहा, अच्छे खासे हैं। मोइन अली खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, लेकिन अनुभव के साथ साथ एक्सपीरियंस बनते हैं। डी वेस्टर्न भाई एक विकेट मिला है, डर्म कार्ड रिक्सी यूनिक प्लेयर हो सकता है इस टीम के लिए।
जे अमन तीन नंबर में बैटिंग करने का स्पिनर है और बैटिंग और से बॉलिंग से दोनों पॉइंट देगा। ये अगले मैच में बॉलिंग किया है, हो सकता है इस मैच में भी बॉलिंग करने का मौका मिल जाए तो अच्छे खासे प्रदर्शन कर जाएगा। वनडेसर का इन्हें बॉलिंग करने का मौका भी नहीं मिला है, लेकिन ये तीन नंबर में बैटिंग करेगा और इस के फॉर्म ठीक ठाक है। और ये आर पेनन भाई ये तो अच्छे बैट्समैन है, कभी भी लंबे स्कोर लंबे पारी खेल सकता है और खास से पिच जब बैटिंग को सपोर्ट करता है तो अच्छे खासे बैट्समैन चल जाता है। डीओएस भाई डर्म कार्ड यूनिक प्लेयर के बारे में बता रहा हूँ और इसे आप कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हैं क्योंकि टॉस होने के बाद बहुत चेंज होता है। डीओएस खेलेगा तो अपनी टीम में जरूर रखिएगा, अच्छे खासे पॉइंट देने के उम्मीद लगा सकते हैं। केवल बॉलिंग तो नहीं किया है लेकिन सतासी पॉइंट दिया है बैटिंग से। अब यहाँ पर देखिए इन सब में से आपको किसे लेना है ये भी बताएंगे। सबसे पहले मैं हर एक प्लेयर के बारे में बता देता हूँ ताकि हर एक प्लेयर के बारे में आपको अच्छे से जानकारी रहेगा। अब आ जाते हैं बॉलर सेक्शन में। भाई बॉलर सेक्शन में जैक्सन जी का टारगेट आज जरूर खेलेगा, अगर नहीं खेलेगा तो डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में इसे जरूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद देखिए आर टोपिया को हर कोई लेकर जाएगा, लेकिन मात्र पिटाई हुआ है बहुत। एन नागर का पिटाई हुआ छियासठ पॉइंट दिया है। इरन तेगरा अच्छे खासे बॉलर है, लेकिन इसे पिटाई इतना हुआ है, कम सिलेक्शन परसेंट है, खास प्रदर्शन नहीं किया है। केशव महाराज खास प्रदर्शन नहीं किया है लेकिन साठ पॉइंट दिया है। अनुभवी के साथ साथ एक्सपीरियंस बंदे हैं। आर को एस उनतीस पॉइंट दिया है। बॉलर काफ़ी लाजवाब है, चार ओवर पूरे करेगा। अगर एस्टॉक खेलेगा तो अपने टीम में जरूर रखिएगा, एस्टॉक खेलेगा तो अपने टीम में जरूर रखिएगा, यूनिक प्लेयर के रूप में होगा। अब चलिए मैं बॉलर सेक्शन में से बात करते हैं। आखिर मैं फिलहाल के लिए करण टर्न को जरूर लूँगा क्योंकि दो मुकाबले जीत कर आया है और ये डर्म कार्ड रिक्सी बॉलर के रूप में मैं लेता हूँ। इसे लेने के बाद इरन तेगरा को लूँगा, अच्छे स्पिनर है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आर गावस्कर या केशव महाराज, इन सब में से सिलेक्शन परसेंट दोनों का सेम चौंतीस बत्तीस, इन दोनों में से आप किसी एक का ट्राई कर सकते हो। मैं फिलहाल के लिए एक को ट्राई are Gavaskar कर रहा हूँ। दूसरा मैंने तीन बेस्ट बॉलर लिया हूँ, तीन बॉलर से मैं ज़्यादा नहीं लूँगा, तीन बॉलर मैं लिया हूँ। आप भी ध्यान से देखिएगा, बैटिंग पिच है तो ज़्यादा बॉलर लीजिएगा तो बॉलर को इस टीम में पिटाई ज़्यादा होता है।
अब मैंने डीप लोसी को लूँगा क्योंकि इन्हें के अंदर काबिलियत है बैटिंग और बॉलिंग दोनों करने का। अब डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में मैंने एक बॉलर को ले लिया हूं। अब मैं जे वतन को लूँगा। अब इन दोनों में से मैं किसी एक को लूँगा। डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में एक लिया हूँ, अच्छे खासा है। मैंने तीन ऑलराउंडर लिया हूँ, देखिए तीन ऑलराउंडर लिया हूँ। आप चाहे तो चौथा ऑलराउंडर आठ पेसर को ले सकते हैं, लेकिन सिलेक्शन परसेंट इतना हाई है। मैं यूनिक बॉलर लिया हूँ, दो दो डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर हुआ है। अब मैं डिप्लोसी को लूँगा अपनी टीम में। डिप्लोसी को लेने के बाद देखिए मैं एल वन बी राजपत को लूँगा, अच्छे खास एल वन को लूँगा। अब यहाँ पर मैं विकेट कीपर सेक्शन में आता हूँ। विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पर देखिए हरिकेन्स अच्छे खासे हैं, हरिकेन्स को मैं ले लिया हूँ। अब यहाँ पर अच्छे खासे विकेट निकलस पुरन दोनों है। अब ये ओपनर है, बैटिंग पिच है, ओपनर है। क्विंटन डिकॉक भी सिलेक्शन परसेंट हाई है और इन्हें कम चांस मिलता है बैटिंग करने का निकलस पुरन का। मैंने डिकॉक को आज अच्छे पिक किया हूँ। हरिकेन्स को सिलेक्शन परसेंट कम है इसलिए लिया हूँ। निकलस पुरन ई मैच में अच्छा प्रदर्शन करने के कारण, अच्छे रिकॉर्ड हो, होने के कारण इसे सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई हो गया। अगर आप इन दोनों में से हरिकेन्स को ट्राई कर सकते हैं, एक और बैट्समैन को आप लेना चाहते हैं जैक तरफ, इसे आप ले सकते हैं। मैंने छः पाँच का कॉम्बिनेशन बनाया हूँ। देखिए मैंने विकेट कीपर सेक्शन से एक लिया हूँ और बैट्समैन में चार लिया हूँ। ध्यान से देखिए, बैट्समैन में चार लिया हूँ, तीन ऑलराउंडर लिया हूँ। तीन ऑलराउंडर लेने के बाद देखिए दो बॉलर मैं डर्म कार्ड बॉलर लिया हूँ। करीब करीब चार प्लेयर मैं डर्म कार्ड ले लिया हूँ और चार प्लेयर डर्म कार्ड लेने के बाद देखिए अब मैं नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद अब आ जाते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन पर। आप भी जानते हैं जिस भी टीम से कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छे परफॉर्म कर दिया उनका टीम हंड्रेड परसेंट चलेगा। मैं फिलहाल के लिए अगर जैक्स पहले बैटिंग करेगा तो मैं कैप्टनसी और वाइस कैप्टन डिप्लोसी को दूंगा, चाहे ये फ्लॉप्स हो चाहे ना हो, क्योंकि जे मन को वाइस कैप्टन काफ़ी हाई है, इसीलिए मैं वाइस कैप्टन जे वतन को दूंगा। तीन नंबर में बैटिंग करेगा और बैटिंग और बॉलिंग दोनों से लाजवाब प्रदर्शन करता है। क्यों दिया हूँ इसे मैं कैप्टन इसीलिए नहीं दिया हूँ, कैप्टन पैंतीस परसेंट सिलेक्शन है, वाइस कैप्टन कम है। अगर ये अच्छा प्रदर्शन किया है तो मैं कैप्टन सेफ देता हूं तो वाइस कैप्टन पर रिस्क लेता हूं, वाइस कैप्टन सेफ देता हूं तो कैप्टन पर रिस्क लेता हूं, सेफ टीम करता हूं। सेफ टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। देखिए मेरा टीम का परव्यू फिलहाल के लिए इस तरह से रहेगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।